चाइना का इनर मंगोलिया जो कहलाता है एक ऐसा क्षेत्र जहां पर बहुत बड़ी मात्रा में वेजिटेबल्स और फ्रूट्स उगाए जाते हैं, वहां आखिर ऐसा क्या हो गया है कि सड़कों पर सड़ने गलने के लिए छोड़ा जा रहा है। जानेंगे चाइना में दो तरफा इस वक्त हाहाकार क्यों मचा हुआ है। ताइवान ने भी बड़ा फैसला लेकर चौंका दिया है। तो वहीं सबसे बड़ी खबर, क्या तालिबान अब भारत में आ रहा है और इसका क्या मतलब है? क्या तालिबान सरकार को भारत मान्यता दे रही है? जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है। CIS news network के इस एपिसोड में आपको जानने को बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। अभी हाल फिलहाल में हमने एक खबर सुनी, जिस खबर में था अफगानिस्तान का जो दूतावास था, अफगानिस्तान की पहली सरकार यानी कि अशरफ गनी वाली सरकार, उस समय दुनिया भर में दूतावास थे, उसी क्रम में भारत में भी दूतावास था और अशरफ गनी तो देश छोड़कर चले गए, तख्ता पलट भी हो गया, तालिबान ने अफगानिस्तान पर कब्जा भी कर लिया। अब तालिबान ने क्या किया, कई सारे देशों में अपने राजदूत भेजने शुरू कर दिए। कई सारे देशों ने कहा अच्छा ठीक है आओ हम राजदूत का स्वागत करते हैं, ऐसा भी हुआ है। और कई सारे देशों ने यह कहा कि जी नहीं, तालिबान को अभी कोई मान्यता नहीं मिली है, इसलिए हम तालिबान के राजदूत को अपने देश में स्वीकार नहीं करेंगे। अब ऐसे में भारत में क्या था, भारत ने भी तालिबान के दूत को स्वीकार नहीं किया था। अब आधिकारिक तौर पर तो नहीं, लेकिन इनके आपस में ही झगड़े हुए थे। पूर्व अफगानी थे और जो तालिबान के द्वारा नियुक्त किए गए उन दोनों के बीच में भारत सरकार ने कथित तौर पर इस पर कोई दखल दिया नहीं था उस समय भी। पर बाद में धीरे-धीरे जो अफगानिस्तान की सरकार द्वारा नियुक्त किए गए दूतावास में कर्मी थे, उनको पैसे कहाँ से मिलेंगे, ये सबसे बड़ी बात है। पैसे का संचालन कैसे होगा, पूरा का पूरा दूतावास का संचालन कैसे होगा, यहाँ पर एक बवाल खड़ा हो गया। जब बवाल धीरे-धीरे बढ़ने लगा तो दूतावास में कर्मियों की संख्या घटने लगी। एक ऐसा भी मौका आने लगा कि राजदूत ज्यादातर महीने बाहर ही रहने लगे। अब इसी क्रम में क्या हुआ कि अफगानिस्तान के जो पूर्व सरकार द्वारा संचालित दूतावास था, उन्होंने एक ऐलान कर दिया और कहा कि हम दूतावास बंद कर रहे हैं। और उन्होंने कुछ भारत सरकार पर भी आरोप लगाया कि दूतावास संचालन में हमें मदद नहीं मिला, बहुत सारी बातें। अब उसके बाद कहा जा रहा है तालिबान के द्वारा, ये जो देख रहे हैं चेहरा, ये हैं वहाँ के उप विदेश मंत्री। अब ये शेर मोहम्मद अब्बास स्टानिकजई, इनके साथ जब एक इंटरव्यू हुआ तो इन्होंने कहा कि देखो भारत में तो बंद हो गया, जब भारत में बंद हो चुका है पुराना दूतावास तो हम दो तीन दिन के अंदर दूतावास को फिर से खोलेंगे और हमारे उसमें प्रतिनिधि काम करेंगे। ये बात एक चौंकाने वाली बात थी। इसलिए चौंकाने वाली बात थी कि इसका क्या मतलब है, क्या तालिबान अपना दूत भेजता है तो तालिबान सरकार को मान्यता दे दिया भारत ने, क्या ये मतलब है? ये एक बहुत बड़ा प्रश्न बन गया। अब जियोपॉलिटिक्स।
जरा समझिए, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए। चाइना वो पहला देश बन गया जिसने तालिबान में अपने दूत भेज दिए और तालिबान ने चाइना के दूत का स्वागत भी बहुत जोरदार ढंग से किया। अब इससे एक चीज तो समझ में आ गई कि यहाँ चाइना घुसना चाहता है। चाइना सही और गलत नहीं देख रहा है, चाइना देख रहा है कि हमें इस वक्त जियोपॉलिटिकल तरीके से किससे फायदा होगा। पाकिस्तान से अब फायदा होगा नहीं, पाकिस्तान और टीटीपी में बन नहीं रही है, टीटीपी को खुला छूट दे दिया गया है अफगानिस्तान के द्वारा। ऐसे में चाइना को ये लग रहा है कि अगर हम क्यों ना तालिबान को ही पकड़ लें, तालिबान से उनके प्रोजेक्ट हासिल कर लें, बीआरआई को अफगानिस्तान से होकर गुजार लें और कई सारे और प्रोजेक्ट पकड़ना शुरू करें, भारत को यहाँ से निकलवाना शुरू करें। बहुत सारी राजनीति यहाँ पे जुड़ गई है। बिना सोचे समझे चाइना ने अपने दूत नहीं भेजे हैं। अब यही वजह है, कहा जा रहा है कि भारत भी तालिबान के साथ कहीं ना कहीं दोस्ती बना रहा है। रिश्तों को ठीक करने का सबसे बड़ा मकसद ये है कि अगर इस क्षेत्र में चाइना को काउंटर करना है और आपको इस पूरे खेल में बने रहना है तो आपको अफगानिस्तान के साथ दोस्ती रखनी होगी। और जहां तक बात अफगानिस्तान के लोगों की है तो अफगानिस्तान के लोग भारत को एक बहुत अच्छे नज़र से देखते हैं। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण है कि भारत ने कई सारे प्रोजेक्ट अफगानिस्तान के अंदर चलाए हैं और इन प्रोजेक्ट्स की वजह से बहुत सारे ऐसे काम भी हुए हैं जो अफगान के लोगों को बेहद पसंद है। और वो भी छोड़िए, ये जो उप विदेश मंत्री को आप देख रहे हैं, ये उप विदेश मंत्री भारत में ही पढ़े लिखे हैं और इनका भारत से अच्छा नाता रिश्ता रह चुका है। ऊपर से भारत ने कई क्षेत्रों में तालिबान की मदद भी करनी शुरू की है। तो ये सारा कारण है जिसकी वजह से अब इसे इनडायरेक्ट तौर पर ये कहिए कि तालिबान को अब भारत मान्यता देता है, या डायरेक्ट तौर पर ये कहिए चाइना को काउंटर करने के लिए भारत कदम को उठा रहा है। दोनों ही पक्ष में भारत अपने हितों को यहाँ पे साध रहा है। जहाँ एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ चाइना पे ना दो तरफा कहर टूट पड़ा है। एक पहला कहर देखिए, ये जो क्षेत्र देख रहे हैं इस क्षेत्र का नाम है इनर मंगोलिया। और इनर मंगोलिया की सबसे बड़ी खासियत क्या है ना, यहाँ फार्मिंग खूब होती है। आप देखेंगे स्क्रीन पर आप देख सकते हैं ये जो ट्रेन और ट्रैक बनाए गए हैं ये खास तौर पर बनाए गए हैं यहाँ के फार्म से सब्जियों को, फलों को ले जाकर अपने चाइना के अंदर भी और मंगोलिया में बाकी जगह में एक्सपोर्ट करने के लिए भी। इनर मंगोलिया को माना जाता है हब जहाँ पर सब्जी और फल उपजाए जाते हैं। पर आजकल क्या कहा जा रहा है, ब्लूमबर्ग की इस रिपोर्ट को देखिए, इस पूरे इलाके में वेजिटेबल्स सड़ रहे हैं और चाइना के फार्मर इस वक्त सड़ने के लिए छोड़ रहे हैं, उनके पास कोई उपाय नहीं है। जो डोमेस्टिक मार्केट है, घरेलू मार्केट में डिमांड हो गया है बेहद कम। अब घरेलू मार्केट में डिमांड कम होने की वजह से ये सब्जियां सड़ रही हैं, जबकि आप अनुपात देखेंगे 2020 का एक अनुपात निकाला था कि एक इंसान साल भर में कितनी सब्जियां खाता है, तो चाइना में तीन सौ चौरासी केजी और भारत में मात्र 90 केजी के आसपास। पर फिर भी इनके डोमेस्टिक मार्केट में इस वक्त सब्जियों की खपत नहीं हो रही है। वैसे सिर्फ एक यही नहीं है, चाइना ने क्या बयान दिया, एनडीटीवी की इस रिपोर्ट को देखिए। चाइना ने ये कहा कि देखो हमारे यहाँ जो इस वक्त फैला हुआ है बीमारी और इस बीमारी को लेकर कई सारी बातें हो रही हैं, ये कई सारी बातें बेकार की है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये बहुत कॉमन बीमारी है, कोई बहुत बड़ी महामारी नहीं है, चिंता की बात नहीं है। पर इन सब के बीच में ताइवान ने क्या कह दिया, ताइवान ने ये कह दिया है अपने बुजुर्गों को और यंग लोगों को कि आप चाइना नहीं जाना, आप अभी जिस तरीके का माहौल है उस माहौल में चाइना मत। अब इसका क्या मतलब है तो आपको बता दें, अब यहाँ तो शक वाली बात हो गई। ताइवान जो कि चाइना को सबसे अच्छे से पहचानता है, उसने ये बात कही है। दुनिया भर में पहले ही चाइना को शक की नज़र से देखा जा रहा है, ऊपर से ताइवान ने ये बात कह के अब एक मोहर सा लगाना शुरू कर दिया है। है आपको क्या लगता है, क्या ताइवान ने कहा है उसे मानना चाहिए या फिर चाइना ने जो कहा है उसे? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।